नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. इस वीडियो में हम बात करेंगे muthoot finance कंपनी के बारे में। ये जो कंपनी है एक एनबीएफसी कंपनी है, उसके साथ में अगर हम देखेंगे कंपनी गोल्ड लोन भी प्रोवाइडिंग करता है। तो ये कंपनी में अगर हम बात करेंगे एक 52 वीक लो के पास में स्टॉक आ चुका है, क्या स्टॉक में बने रहना चाहिए, क्या इसमें फ्रेश इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है, क्या इसमें टारगेट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, इसमें कंप्लीटली हम बात करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को एक बार जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो इमीडिएटली चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। अभी अगर कंपनी के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, देखिए किसी भी स्टॉक में पोजीशन बनाने से पहले कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस करना बहुत जरूरी है। तो इसीलिए अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे अगर हम कंपनी के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे देखते हैं तो कंपनी में क्या हो सकता है। अगर हम कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट को स्टडी करते हैं तो और कंपनी का अगर हम देखते हैं फंडामेंटल एनालिसिस करना किसी भी स्टॉक में बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम कंपनी के बारे में बात करेंगे, कंपनी एक लार्ज कैप कंपनी है, अड़तीस हजार करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है। उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे स्टॉक का पी अभी टेन पे चल रहा है और आरओसी देखिए फोर्टीन परसेंटेज का आरओसी है। और उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे जो कंपनी का आरओई है ट्वेंटी थ्री परसेंटेज का कंपनी का आरओई भी देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पे आरओई और आरओसी बेहतरीन है। क्योंकि अगर हम देखेंगे तो ये जो एनबीएफसी कंपनी होता है तो यहाँ पे फोर्टीन परसेंट आरओई बोले तो बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छा है। तो यहाँ पे कंपनी आज है एनबीएफसी कंपनी, यहाँ पे टू पॉइंट फोर का कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो है, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर हम कंपनी का बुक वैल्यू देखते हैं 479 स्टॉक का यहाँ पे बुक वैल्यू है, उसके साथ में करंट प्राइस अगर हम देखते हैं 957 स्टॉक का करंट प्राइस अभी देखने को मिल रहा है। उसके साथ में कंपनी का इंट्रिंसिक वैल्यू 1096 भी देखने को मिल रहा है। अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे कंपनी एक बहुत बढ़िया डिविडेंड भी देता है, two point zero nine percentage का कंपनी का डिविडेंड यील्ड भी देखने को मिलता है और कंपनी का फेस वैल्यू टेन यहाँ पे देखने को मिलता है। उसी के साथ में अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे देखिए आज एक न्यूज भी आज देखने को मिला है, जो कि muthoot finance का अगर हम देखेंगे तो आज के दिन में यहाँ पे जो कि 5842 जो यहाँ पे आज एक ब्रांच भी ओपन किया गया, जो कि पांच यहाँ पे कंपनी के पास में कितना ब्रांच है, 5842 ब्रांच यहाँ पे कंपनी का देखने को मिलता है। मयूर विहार में आज के दिन में एक ब्रांच भी ओपन हुआ है। उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे आज के ट्रेडिंग सेशन में 1.34% का कंपनी का यहाँ पे डिक्लाइन नजर हुआ है, नजर हुआ है, जो कि आज के दिन में देखने को मिला है। उसी के साथ में डिलीवरी एक शानदार डिलीवरी आज के दिन में देखने को मिला है। देखिए यहाँ पे five lakh ninety eight thousand quantity यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है और यहाँ पे जो डिलीवरी उठाया गया तीन लाख अठारह हजार क्वांटिटी यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया, जो कि बेहतरीन डिलीवरी है। 53% का डिलीवरी आज के दिन में देखने को मिला है। ठीक है, उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे 52 वीक लो के पास में स्टॉक आ चुका है और 52 की हाई यहाँ पे देखिए 1448 देखने को मिल रहा है। और आज के दिन में अगर हम निफ्टी के बात करेंगे तो आज के दिन में यहाँ पे निफ्टी बहुत उथल पुथल था, जो कि कभी पॉजिटिव कभी नेगेटिव, लास्ट में जब क्लोजिंग हुआ है तो यहाँ पे 25 मतलब पॉइंट टू फाइव परसेंट गिरावट देखने को मिला है, जो कि 43 पॉइंट का। अगर हम यहाँ पे muthoot finance के बारे में बात करेंगे क्या इसमें कर सकते हैं, स्टॉक एक बिल्कुल यहाँ पे एक ये जो सपोर्ट था सपोर्ट को भी ब्रेक कर रहा है, तो यहाँ पे आगे चल के हमारा रणनीति क्या होना चाहिए ये चीज देखना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पे अगर कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट को स्टडी करेंगे, कंपनी तो डिविडेंड भी बहुत बढ़िया दे रहा है और कंपनी एक इंट्रिंसिक वैल्यू से नीचे भी अभी आ चुका है। उसी के साथ में कंपनी का अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में बात करेंगे कंपनी का अगर आप देखेंगे, कंपनी का ब्रांच भी बहुत सारा जो ब्रांच है साउथ साइड में कंपनी का ब्रांच भी देखने को मिलता है और कंपनी एक बिजनेस में जबरदस्त कंपनी ग्रो करता है। अगर हम देखेंगे कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट तो दिसंबर क्वार्टर में 2660 करोड़ का कंपनी का सेल्स देखने को मिल रहा है, जो कि अगर दिसंबर टू दिसंबर देखते हैं तो डिक्लाइन नजर आया है। उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट के बारे में 902 करोड़ का कंपनी का नेट प्रॉफिट देखने को मिला है। उसी के साथ में अगर लास्ट चार क्वार्टर में अगर आप देखेंगे तो लास्ट चार क्वार्टर में 3531 करोड़ का कंपनी का नेट प्रॉफिट है। उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे सेल्स के बारे में 10,331 करोड़ का कंपनी का यहाँ पे सेल्स देखने को मिला है। उसी के साथ में कंपनी का नेट सेल्स अगर हम बात करेंगे, कंपनी का सेल्स हर एक ईयर में ग्रोइंग होते जा रहा है। देखिए 2300 हुआ, उसके बाद में 4500, 5300 कंटिन्यूअसली कंपनी का सेल्स यहाँ पे ग्रो हो रहा है। उसके साथ में कंपनी का नेट प्रॉफिटेबिलिटी भी बहुत बढ़िया तरीके से ग्रोइंग हो रहा है, ठीक है ना। उसी के साथ में अगर हम कंपनी के बैलेंस शीट को स्टडी करते हैं तो यहाँ पे कंपनी के पास में रिजर्व जो है अठारह हजार आठ सौ उनतीस करोड़ का कंपनी के पास में रिजर्व देखने को मिल रहा है, जो कि उसी के साथ में कंपनी का यहाँ पे रिजर्व देखिए बहुत बढ़िया से ग्रो हुआ है, जो कि 2011 से अगर आप देखेंगे हजार करोड़ का रिजर्व था तो धीरे धीरे यहाँ पे 18,800 करोड़ का कंपनी का रिजर्व हो चुका है, जो कि शानदार है। उसके साथ में कंपनी का अगर हम बात करेंगे तो कंपनी का यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी बहुत जबरदस्त तरीके से ग्रो भी हो रहा है, इस चीज को हमें जरूर एक बार देखना पड़ेगा। उसके साथ में अगर हम बात करेंगे प्रमोटर होल्डिंग का, 73.35% का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है, एफआई के पास में 10% का होल्डिंग है और यहाँ पे डीआई के पास में 12% का होल्डिंग है और रिटेल पब्लिक के पास में कितना है, ओनली four point two, four point six percentage का रिटेल पब्लिक के पास में होल्डिंग है। तो मतलब यहाँ पे ये स्टॉक में ना अगर आप देखेंगे तो लास्ट कुछ अगर आप देखेंगे लास्ट 10 साल में फिर भी 16% सीजीआर कमा के दिया है। अगर आप लास्ट 5 साल में भी देखेंगे तो 20% सीजीआर कमा के दिया है, लेकिन अगर आप लास्ट एक साल में इन्वेस्टमेंट किए होंगे तो 10-30% का यहाँ पे नेगेटिव रिटर्न है। लास्ट 3 साल में बिल्कुल भी रिटर्न कमा के नहीं दिया है। तो यहाँ पे इसी हिसाब से अगर आप देखेंगे तो स्टॉक में हम लोग ने एक बार इस लेवल पे पोजीशन के बारे में बात भी किया था, अपने जाके चैनल पे जरूर देख सकते हैं। तो यहाँ पे जिस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे कंपनी का फंडामेंटल में कोई इतना बड़ा इंपैक्ट नजर नहीं आ रहा है। मुझे यहाँ पे लग रहा है कि एक बहुत बढ़िया सा बाइंग अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पे तो हम स्टॉक अगर किसी के पोर्टफोलियो में सेल करने का सलाह मैं बिल्कुल भी नहीं दूंगा, क्योंकि कभी भी अच्छे स्टॉक कभी भी कुछ दिन तक कंसोलिडेशन में रह सकता है। इस चीज़ को जरूर हमें एक बार मानना तो पड़ेगा ही, क्योंकि stock market हमारे हाथ में नहीं है। लेकिन अगर अच्छे स्टॉक में अगर हम सही टाइम पे पोजीशन बनाते हैं जरूर वहां पे अच्छा सा गेन का हम उम्मीद रख सकते हैं। तो इस हिसाब से कंपनी का अगर हम बात करेंगे आरएसआई का लेवल, यहाँ पे आरएसआई का लेवल एक 28 पे आ चुका है। उसी के साथ में स्टॉक अभी 200 दिन का मूविंग एवरेज के नीचे आया है। लेकिन अब अगर आप देखेंगे एक चीज नोटिस करेंगे, कभी ना कभी यहाँ पे स्टॉक अगर स्टॉक को अगर आप नोटिस करेंगे तो यहाँ पे बटन बनाने के बाद में यहाँ पे जाके 200 दिन का मूविंग एवरेज को रिटेस्ट किया, उसके बाद में फिर से यहाँ पे डाउन ट्रेंड चालू हो गया, ठीक है। तो जब तक यहाँ पे 200 दिन का मूविंग एवरेज को यहाँ पे क्रॉस अच्छा सा वॉल्यूम के साथ में नहीं करेगा तब तक मुझे यहाँ पे एक बहुत बड़ा रैली नजर नहीं आ रहा है, ठीक है ना। तो अभी आपको अगर यहाँ पे शॉर्ट टर्म नजरिया में लेके चलना है तो भी लेके चल सकते हैं, जो कि ये 200 दिन मूविंग एवरेज तक का। उसके साथ में अगर हम बात करेंगे तो टारगेट भी यहाँ पे जबरदस्त टारगेट के साथ में ले सकते हैं। अगर आप एक साल का नजरिया रखते हैं ये स्टॉक में देखिए अगर आप एक साल का भी नजरिया रखते हैं ना तो बहुत अच्छा पैसा कमा के आपको दे सकता है, ठीक है ना। लेकिन अगर आप थ्री मंथ सिक्स मंथ्स का नजरिया रखते हैं थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकता है। लेकिन यहाँ पे जो शॉर्ट टर्म का अगर आप सिक्स मंथ्स का भी नजरिया रखेंगे तो आप यहाँ पे बारह सौ का टारगेट तक लेके चलिए, ठीक है। तो यहाँ से लेकर अगर आप बारह सौ का टारगेट तक लेके चलते हैं तो भी यहाँ पे एक ट्वेंटी फाइव परसेंटेज का गेन यहाँ पे मिल सकता है। उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे नेक्स्ट टारगेट के बारे में तो मुझे यहाँ पे बिल्कुल नजर आ रहा है किसी भी टाइम पे स्टॉक एक बहुत बड़ा रैली की तरफ आ सकता है और यहाँ पे ये जो टारगेट है बिल्कुल अचीव करा के दे सकता है। अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे स्टॉक बिल्कुल यहाँ पे इस लेवल को बिल्कुल एक बार रिटेस्ट कर सकता है। एक साल का टाइम पीरियड अगर आप लेके चलेंगे तो यहाँ पे पंद्रह सौ सैंतालीस का लेवल तो यहाँ पे कभी भी यहाँ पे अचीव हो सकता है। अगर आप पंद्रह सौ सैंतालीस लेवल तक अगर आप इसमें से पोजीशन बनाना चाहते हैं तो यहाँ से लेके वहाँ तक का लेवल एक सिक्सटी परसेंटेज का गेन आपको देखने को मिल सकता है। फ्रेंड्स जैसे भी आप देखेंगे बहुत सारा यहाँ पे फाइनेंस कंपनी में बहुत सारा स्टॉक में गिरावट है। जब अब अगर हम देखते हैं तो bajaj finance जैसा कंपनी है, यहाँ पे आवास फाइनेंस जैसा कंपनी है, बहुत सारा कंपनी है जो कि काफी दिन से परफॉर्मेंस नहीं दिया है। अच्छे अच्छे बैंकिंग स्टॉक भी है, काफी दिन से परफॉर्मेंस नहीं दिया है। इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी खराब हो गया, ठीक है ना। हमें, हमें एक अच्छा सा कंपनी को सही टाइम पे पोजीशन बना के रखना है और सही टारगेट तक लेके चलना है। अगर इसका हम देखते हैं तो यहाँ पे फिर से मैं नोट कर लेता हूँ, ये जो टारगेट है फिर से मैं नोट कर लेता हूँ। यहाँ पे आपका जो पहला टारगेट रहेगा बारह सौ सात, ठीक है। यहाँ पे उसके बाद में जो सेकंड टारगेट आपका रहेगा यहाँ पे पंद्रह सौ सैंतालीस, ठीक है। तो यहाँ पे सेकंड टारगेट आपका रहेगा पंद्रह सौ सैंतालीस। अगर आप लाइफ टाइम हाई के लिए रखना चाहते हैं तो भी रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर हम बात करेंगे स्टॉक में इससे पहले क्या इतना बड़ा करेक्शन हुआ है उस चीज़ को देखने के लिए हम जाएंगे अभी यहाँ पे जाके एक बार चार्ट जरूर देखेंगे। तो अभी का अगर हम टाइम का करेक्शन के बारे में बात करेंगे, अभी का अगर प्राइस करेक्शन की बात करेंगे तो यहाँ पे जो प्राइस करेक्शन हुआ है फोर्टी फोर परसेंटेज का अभी प्राइस करेक्शन देखने को मिला है। उससे पहले अगर हम कोविड में बात करेंगे तो कोविड में देखिए कितना परसेंटेज का करेक्शन मिला था, और यहाँ पे कोविड के टाइम पे अगर आप देखेंगे तो भी यहाँ पे के फोर्टी नाइन परसेंटेज तक का करेक्शन देखने को मिला था कोविड के टाइम पे, ठीक है। तो अभी एक फोर्टी फोर परसेंट तक का करेक्शन है। उससे पहले अगर हम देखेंगे तो उससे पहले जरूर देखिए यहाँ पे कितना परसेंटेज का करेक्शन देखने को मिला। उससे पहले अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे सीधा सीधा अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे थर्टी टू परसेंटेज का करेक्शन देखने को मिला है। उससे पहले अगर आप यहाँ पे भी देखेंगे जो कि दो हज़ार सोलह में, दो हज़ार सोलह में अगर आप जाते हैं तो जाके देखते हैं तो यहाँ पे दो हज़ार सोलह में भी एक छत्तीस परसेंट तक का करेक्शन देखने को मिला था। उसके साथ में अगर उससे पहले भी अगर आप देखेंगे दो हज़ार तेरह में देखिए कितना परसेंटेज का करेक्शन देखने को मिला। अगर दो हज़ार तेरह में भी देखेंगे तो भी यहाँ पे सत्तर परसेंट तक का करेक्शन देखने को मिला है। फ्रेंड्स अगर अच्छी कंपनी है तो मेरे हिसाब से कोई बुरा नहीं है। अगर आप सही लेवल पे पोजीशन बना के चलते हैं तो बहुत अच्छा प्रॉफिट गेन कर सकते हैं। अगर आप देखेंगे तो ये करेक्शन जब रिकवरी हुआ उसके मोड़ पे के बाद में तो यहाँ पे बिल्कुल देखिए यहाँ पे कितना परसेंटेज का रैली आया, जो कि यहाँ पे ये क्या है ग्यारह सौ दिन के अंदर में तो यहाँ पे तीन सौ चार सौ परसेंटेज का रिटर्न देखने को मिला है, ठीक है ना। तो अच्छे कंपनी के साथ में जरूर हमें बने रहना चाहिए। अगर कंपनी अच्छी है जरूर वहाँ पे रिकवरी होगा और बहुत अच्छा रिटर्न कमा के देगा, ठीक है ना। तो इस चीज़ को हमें जरूर अपने नज़र में रखना है।
और सही स्टॉक को कभी भी लॉस में सेल करने की जरूरत नहीं, ऐसे बहुत बार हुआ है। अभी 44% का करेक्शन हुआ ना, उससे पहले देखिए कोविड के टाइम पे 49 हुआ, उससे पहले 32 हुआ, उससे पहले 36 हुआ, उससे पहले भी अगर आप देखेंगे 69-70% तक का भी करेक्शन हुआ है। लेकिन कंपनी ओवरऑल बहुत बढ़िया है। अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे आगे चल के एक बहुत बड़ा रैली भी आ सकता है। लेकिन अगर हम पियर्स कंपनी वाइज जाएंगे तो इस हिसाब से आप देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे muthoot finance का बिजनेस हो रहा है तो उसके साथ में आप जाके देख सकते हैं, मन्नापुरम को भी देख सकते हैं, मन्नापुरम को भी वहाँ पे देख सकते हैं कि वहाँ पे भी बहुत बड़ा करेक्शन है। ऐसा नहीं कि ये स्टॉक में करेक्शन है, अगर वो स्टॉक में भी देखेंगे स्टॉक का लाइफ टाइम हाई देखिए 224 है, स्टॉक अभी बिल्कुल 50% से ज़्यादा भी करेक्शन पे स्टॉक चल रहा है, ठीक है ना। तो इसी हिसाब से मुझे लगता है ये एक बहुत बढ़िया कंपनी है जो कि muthoot finance. तो आपको बिल्कुल भी यहाँ पे परेशान होने की जरूरत नहीं। अगर आपके पोर्टफोलियो में है जरूर आप होल्ड कीजिए। जैसे कि ये मयूर, मयूर जी का सवाल था, बहुत दिन से पूछ रहे थे जी कि muthoot finance में क्या हो सकता है, आप जरूर बताइए। तो यहाँ पे मुझे बहुत अच्छा नजर आ रहा है। अभी अगर किसी ने पोजीशन बनाना चाहते हैं तो भी पोजीशन बना सकते हैं, बहुत बढ़िया कंपनी है, ठीक है। अगर आप डेढ़ दो साल का भी टाइम पीरियड देंगे ना तो एक साल भी मुझे लगता है एक साल भी कभी-कभी एक साल में रैली आके आपको 60% का गेन दे सकता है। कंपनी बहुत अच्छा है, ठीक है। दूसरी बात है, अगर आपके पोर्टफोलियो अगर कोई भी स्टॉक है तो आपको अगर सवाल पूछना है जरूर कमेंट सेक्शन में जरूर सवाल पूछ सकते हैं, कौन सा स्टॉक के बारे में आप जानना चाहते हैं, ठीक है। उसके साथ में अगर आपके कुछ प्रॉब्लम है या तो पोर्टफोलियो को रिकंस्ट्रक्शन करना चाहते हैं, अगर आपके पोर्टफोलियो में कोई फंडामेंटल वीक स्टॉक है उसको रिबैलेंसिंग करना चाहते हैं, आप मेरे, मेरे साथ में बिल्कुल कॉन्टैक्ट में आ सकते हैं, जो कि ये व्हाट्सअप का नंबर है। इस हिसाब से आप मेरे साथ में कनेक्ट होके कौन से स्ट्रैटेजी के साथ में कैसे हमें बाइंग करना चाहिए, कौन से स्ट्रैटेजी, कौन से स्टॉक में कितना परसेंटेज एलोकेशन लेना चाहिए, सारे चीज़ सीख के समझ के अगर आप stock market में ट्रेडिंग करते हैं ज़बरदस्त पैसे बनता है। लेकिन ऐसा सिचुएशन है मार्केट में हमेशा पैसे नहीं बनता है। हमें अगर हम वीकली अगर पोजिशनल ट्रेडिंग करते हैं, अगर 6 मंथ्स का भी टाइम पीरियड देते हैं तो मेरे लिए मुझे लगता है एक सही टाइम है। अगर आप ऐसा सोचें कि नहीं आज पोजीशन बनाया और हर एक महीने में आपको 10% का गेन मिलेगा, इससे मार्केट कभी काम करता नहीं। ऐसे बहुत सारे स्ट-, मतलब वो फ्रेंड्स का क्वेरी आता है कि हमें हर महीने में 10% गेन लेना है, इससे कैसे हो सकता है? इससे कभी आपके कहने पे मार्केट इस हिसाब से नहीं चलता है। ना तो हम कोई इंट्राडे करते हैं, ना कोई फ्यूचर एंड ऑप्शन में करते हैं, हम ओनली डिलीवरी बेसिस पे काम करते हैं। अच्छे क्वालिटी स्टॉक को हम अपना पोजीशन में लेके चलते हैं। अगर एक साल भी टाइम लगता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक साल अगर हमें muthoot finance में लग जाए तो 60% का गेन मिलेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। तो ऐसे ही स्टॉक हमें चूज करना है। हमने बहुत बार बात भी किया है जो कि एक एक साल हमें होल्ड करना भी पड़ता है, बहुत बार मैंने वहाँ पे सेमिनार में भी बताया हूँ, ठीक है ना। तो इसीलिए हमें अच्छे से टा-, स्टॉक में पोजीशन बना के रखना है, कब रैली आएगा वो हमारा हाथ में नहीं है, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए वीडियो को जरूर लाइक कीजिए फ्रेंड्स, आपका एक लाइक मेरा मोटिवेशन भी बिल्ड करता है, वीडियो का रीच भी बढ़ा देता है, मुझे भी थोड़ा हेल्प मिलता है, ठीक है। वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, उसके साथ में दूसरे से जरूर शेयर कीजिए। अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इमीडिएटली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और दूसरी बात है, इस स्टॉक में अगर आप पोजीशन बना रहे हैं तो आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह ले लीजिए। जय हिंद, जय भारत।